खुटमह्नी विद्यांटनी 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 विद्यों। विजहनु भी तो आपड़े पाट पे चौह पंद जोट विशेन भयास करी छुक्यां अवे आझे फट सत्त तेजल अमदा वावर्म एना विशे अपड़े अब्यास कर्मा अचतु पाड़को तेजल अमदा वावर्म टोके यह पेजल जो.. प्रत्रति असंति लोगार मदे लिए, ockeyअर्य. टोके यह माँता ना महीलिदफ равно बाट्यु आधाना इललाच करवा मदे लिएक आम्दावा शहर मा आवह झा it. तो पाड़को तम देन खबर रशेकी अमदावाद कियू सहेल छे अमदावाद बूर टू इशार शवर्ण शवर्ण छे तोकि आवा शवर्ण मा गांग्डे के हाविली ते जल्दे एट्टी अपड़ों पड़े छे अन ए नवावाद मृति प्रेवी रिते प्रेराईचे प्रेवी रिते इअमदावाद स्वर्ण मा शेकिन ठाय छे एणी आप्रे आपड़ मा शमद्वु चर्च्या घरवाली छे तोकि पाड़ीज पाड़ी अमदा क्यों शयार्चे ताक्टू पोटू शया छे યે દે પરલુલો સેભો ખેષરુલો પાણી, તો કે અપડાવા મેચરલો ફાણી, આને કે જળ, જૈયા, રહે છે, એ का में दू पर टो के मीजू घर्मा ये मुद्गो आःठके ब 차 माँ चीजा अड़ी को आव चीजाल्मा टेंजल नामासे रहे छे, ए घर्मा एकले के टेंजल् नामसे रहे छे ए Lean गर्मा आणे función प्राट चीजाल हम मम्हमः, मम्हमी ये ज Act W तो क्या हाई मामी एक गिल्धीं बबभ वाने किल्धीं छे एक प्लेट छे प्लेट मा काम बद बाल एनुह पर छे त्या काम करवा चती हुआ पर चे पोड अनुद तेजलनी मामी आने यह भरवाच्चे अं के जलना मामाना अंक्षी सु अंतол अशे वह संच सिद्ध में वदल्वान के खेगत। मामा जे जर्गया सर्कारि वह से वह खां chick देगतं नшая विट्ण के वात लिप्क्रिण 58 व०्ण। नमस्कार वाहला विध्यार्थी मित्रो आजे आपने धोरन चार ना परियावरन विशय ना पाठ नमबर सत्तर ते जल अमदावाद मा विशे अभ्यास करीशू बाड़को गामडानू जिवन खुबज शांती मैं अने मनने आनंद आपनारू होई छे परन्तु गामडामा केटलिक एवी वस्तुओ होई छे के जी आपने सरल ताथी प्राप्त नथी करी शकता शहरों मा आपनने ए वस्तुओ खुबज सरल ताथी प्राप्त थती होई छे तेमानी एक वस्तुशे होस्पिटल नी सुविधा ते जल एक महिना पहला पोताना माताना इलाज माटे अमदावाद जिवा मुटा शहर माँ आवी हती अही तमे गुजरात राज्येनो नक्षो जोईशा कोछो आ नक्षा मा अमदावाद शहर क्या आवेलू छे ए पण तमें जोईशा कोछो तो ते जल पोताना माताना इलाज माटे आ शहर नी अंदर आवी हती तेनी माताने होस्पिटल मा दाखल करवा मा आविया अने तेनो इलाज पन शरू थाई चुकियो छे अमदावाद मोटू शहर तिमे धिमे ते जल शहरी जीवनने अनुकुल थवा लागी हती बालको जारे पन आपणे कोई नवास थड़े नवा घरे रहवा माटे जता होईये त्यारे शरू आतमा आपने थोड़ी अगवडता पड़ती होई छे परन्तु जहम जहम तेस थड़े आपडे समय पसार करवा लागिये तेम तेम तेस शहर ने अथवा तो तेस थड़ ने आपडे अनुकुण थवा लागिये छिए एटले कि त्यां रहवा माटे आपडे टेवाई जता होई ये छिए तो तेजल साथे पन कईक आउज थयू तेजल कहे छे हजू याद छे मने ते दिवस च्यारे हूं अने मारी माता अमदावाद स्टेशन पर ट्रेन मा थी उतरिया त्यारे केटली भीड हती तेजल कहे छे कि ए दिवस मने याद चे जारे हूं पहली वखत मारा गामडे थी अमदावाद शहारमा आवी हती अने अमदावाद स्टेशान उपर केटली बधी भीड हती आम तो स्टेशान उपर भीड रहती जोई छे, परन्तु जे व्यक्ती पहली वखत स्टेशान उपर आवे, तेने आ भीड वधारे लागती होई छे, तो तेजल साथे पन कैंक आउज थायू हातू, तेजल कहे छे, के तेमने जडब थी, तेमनी मातानों हाथ पकड़ी लिदो हतो, कारण के आटली बदी भीड मा तेने थोड़ो डर पन लागतो हतो, तेजल विचारती हाती, के आटली भीड मा तेमना मामा, तेमने केविरीते शोधी शक्षे, कारण के आही तो कोईने पन अड रखवा खूब मुश्केल छे तरत अज पाचर थी में मोट्टे जी बोलवानों अवाज सांबढ़ियो तेजल तेजल में पाचर फरीने जोयू तो ते मामा हता तेजल कहे छे के हुँ विचारती हती त्या आज पाचर थी कोईक बोलतु होई तेजल तेजल एवो अवाज में सांबढ़ियो अने जेवीज तेजल पाछळ फरी ने जुवेचे तो तेमना मामा ज तेमने बुलावी रहया हाता तेजल तेमना मम्मी अने तेजलना मामा जेवाज रेलवे स्टेशन माथी बहार निकड़िया तो तेवो मामाना घर तरप जवाना रस्ता उपर चालता हाता परन्तु दरेग जग्याए तिया भीडज देखाती हती कारण कि अमदावाद जिवा मुटा शहर मा तो ट्राफिक ए सामानियवाद छे तेवो एक साकडी गली माथी पसार थै रहिया हाता अहीं चित्रमा तमें जोई शको छो तेजल तेमना मामा अने तेमना मम्मी एक साकडी गली माथी पसार थै रहिया छे अने आ गली नी बनने तरफ हरोड बद केटलिक जूपडियो पन तमें जोई शको छो त्यार बाद अहीं थी चाली ने तेवो मामा ना घर सुधी पहुचे शे तेमा पन आवी साकडी गली माथी ज पसार थवू पड़े छे अहीं तमें जोई शको छो तेजलना मामा तेमना मामी आने तेमनी बे दिक्रियो औने एक दिक्रो बधा आज एक रूम नी अंदर रहे छे आ चित्रा मा तमें जोई शको छो अहीं जमवा माटे नो नाहवा माटे के सुवा माटे नो कोई अलग वैवस्था नथी हवे तेजल अने तेजल ना मम्मी ने पण तेमनी साथे आ एकज रूमनी अंदर रहू पड़े शे तेओ शू कहे छे क्या ही तेओ बेसे छे तेओ सुवे छे तथा जमवानू कपड़ा अने वासन धोवानू बधूज काम तेमने आ एकज रूमनी अंदर करू पड़े शे बाड़को अमदावाद जेवा मुटा शहेर मा घर बनावू खुब खर्चाल होई छे तेथी गरीब लोकोंने आ प्रकारना एकज रूम वाड़ा घर मा परिवारना बधाद सब्योंने साथे रहवानी फरज पड़े छे बाड़को अहीं तेजल कहे छे के मारा गामना घर मा पण एकज रूम छे परन्तु अमारे रसोय माटे अने नाहवा माटे जुदी जग्या छे अने अमारे बहारनी तरफ आंगणू पण छे आ चित्रमा तमे जोई शको छो के गामडावो नियंदर जे घर होई छे तेमा रसो माटे रसोडू पण अलग होई शे अने नाहवानी वैवस्था पण अलग होई शे अने घर नी बहार थोडू आंगणू पण होई शे 12 दोस्तो आ पाठमा आपने तेजलना मामा औने मामी विशे तो जोईू परन्तु हवे आपने तमारा मामा औने मामी विशे पन थोडि चर्चा करिये तो धारी लईए कि आही तमने जे चोकरों देखाई छे ते तमे पोते शो आने अहीं तमने जे X3 देखाई छे ते तमारा मम्मी छे तो हवे तमारा मम्मी ना जे भाई होई छे ते तमारा माम्मी ना जे भाई होई छे तमारा माम्मी ना पतनी ए तमारा माम्मी ना भाई ए तमारा माटे थाशे मामा आने तमारा मामा ए जेमनी साथे लगन करिया होई एटले के तमारा मामा ना पतनी ए तमारा माटे शों थाशें तो ए तमारा माटे थाशें मामी पानी आपना जीवन नी खुँब अगत्यानी जरूर्यात शे बाडल मित्रो घणा बधा लोको एवा होय छे के जहिमने पानी प्राप्त करवा माटे घणी बधी महनत करवी पडती होय शे तो चालो आपने जोहिए के तेजलना मामाना घरे पाणी प्राप्त करवा माटे तेवो केवा प्रियासो करता हाता अने तेजलनू गामडानू जे घर छे त्या थीते केवी रिते पाणी प्राप्त करती हाती तो अहीं आपणे जोईए तो तेजलना मामी, रुत्वा अने तेजल वहली सवारे चार वागे उठी जता हाता अने तेमना घर नी नजीक जे सामुहिक नल हतो त्या तेवो पाणी भरवा माटे जता हाता नहीं फुटा माँ तमे जोई शको छो के तेवो पाणी भरवा माटे आरिते लामबी लामबी लाइनो मा उभारे ता हाता तेजल कहे छे बापरे त्या तो पाणी माटे केटला जगडा थाई शे जेटला पन लोको पाणी भरवा आविया होई तेमने पूतानी डोल अथवा तो पूतानी बाल्टी पहला भरवी होई छे एटला माटे तेमनी वच्चे जगडो थतो होई शे अने जो तेवो पाणी भरवा मा थोड़ा पन मोडा पड़े तो तेमने आखा दिवस नू पाणी न मले अने पछी तेमने पाणी वगरज आखो दिवस विताओ पड़तो होई शे हवे आपने जोई है कि तेजल ना गामडा ना घरे तेवो पाणी केवी रिते प्राप्त करता हाता तो तेजल कहे छे कि तेना गामडा ना घर मापन नल न थी परन्तु गामडा मा तो तड़ाओ मा पाणी होई छे अने जेने पन पाणी जोतु होई त्या तड़ाव मां जय अने पाणी लई आवे छें तेजलना घरे थी तड़ाव पासे जवामा 20 मिनिट जेटलो समाई लागे छे आ फोटानी अंदर तमें जोई शाको छों उनाडामा घणी वखत तड़ाव मां पाणी सुकाई जाए छे त्यारे तेजलने अने तेना परिवारने लगभग एक कल्लाक सुधी चाली अने नदिये पाणी भरवा माटे छवू पड़तु हाई छें परन्तु एक वाथनू गामडामा सुक छे के त्या पाणी भरवा माटे शहरों माजेवा जगडाओ थाई छें तेवा जगडाओ नसी थता होता तेजलना मामा जे गलीमा रहे छे ते गलीना एक छेड़ाओ उपर पबलिक टोईलेट एटले के सौचालै आवेलू छे आ गलीमा रहता तमाम लोको फक्त आ एकज सौचालै नो उप्योग करे छे एटले के तमाम लोको ना घरे पोतानू अलाईदू सौचालै नथी होतु एटला माटे आट जे सौचालै छे ते खुबज गंदु होय छे अने त्या खुबज खराब दुरगंद पण आवती होय छे बाण मित्रो पहली वखत्तो ज्यारे ते जल आ सौचालै मा जाई छे त्यारे तेने उल्टी जेऊ थतु हतु कारण के खराब दुरगंद ना कारणे ते जल बराबर स्वास पण न लई शकती हती क्यारेक क्यारेक तो आ पबलीक टोयलेट मा पाणी पण नथी आवतु हतु एटला माटे तेमने पाणी पण पबलीक टोयलेट मा साथे लईनेज जह उपडतु हतु परन्तु ते जल कहे छे कि हवे तिया बधीज मुश्केली ओथी टेवाई गई हती कारण के ते अमदावादावी तेने घणों समय थाई चूकियो हतो ते जल कहे छे के तेमना गाम मा केटलाक लोको खुली जग्याओ मा के खेतरों मा सोच माटे चाहे छे तेमा पूरुशों अनेस्त्रियों बन्ने अलग-अलग जग्याए सोच क्रिया करवा माटे जटा होई शे तो बाल मित्रों आ एकदम खुटी वाद चे आपने हम्मेशा सोच क्रिया सोचा लई माज करवी जोईए लखो तेजलने तेनी माताने लई गाम्थी अम्दावाद केम आवू पड़ियू हतु उत्तर तेजलने तेनी मातानी सारवार करावा गाम्थी अम्दावाद आवू पड़ियू हतु बिजो सवाल तेजलने तेना मामाना घरे सोचालाईनों उप्योग करता केम उल्टी जेऊ थयू हतू उत्तर ते सोचालाई खुबज गंदू हतू अने त्यां खुबज खराब दुरगंध आउती हती तेथी तेजलने उल्टी जेऊ थयू हतू तेजलनु घर अने मामानु घर कई रिते जुदू पड़ेशें उत्तर तेजलना घरे मुट्टू आंगणू हतू रसोई माटे अलग थी रसोडू हतू नावा माटे अलग थी बाथरूम हतू ज्यारे तेजलना मामाना घरे अलगणू रसोडू के बाथरूम ना हतू तेमना घरे फक्त एकज रूम हती अने तेमने बधीज प्रवुती आ एकज रूम मा करवी पड़ती हती बिजो सवाल तेजलने सामूहिक नळथी पाणी भरवामा अने गामडे पाणी भरवामा शू तफावत लागे छें उत्तर, गामडा मा पाणी भरवा माटे कोई धक्का मुक्की के जगडों नथी करता, कारण के तड़ावनु पाणी तेमने पूर्ता प्रमाण मा अने जहरे पन जरूर होई त्यारे मली रहे छे, जहरे अमदावाद मा लोकोंने लाइन मा उभा रही अने सार्वजनिक नल पर थी पाणी भरू पड़े छे, अने एपन पाणी दिवस मां अमुक चोक्क समयज आवे छे, एटला माटे ते ओ जडब थी पाणी भरवा माटे धक्का मुक्की अने जगडों पन करता होई छे तेजलना मामा रहे छे, त्याँ विजली हशे, तमे केवीरी ते जानियू, के त्याँ विजली छे, के नहीं उत्तर, तेजलना मामा ज्याँ रहे छे, त्याँ विजली छे, कारण के अहीं दर्शावेला फोटा मा तमे जोई शको छो, के तेजलना मामा घरे एक टेवी छे, औने एक बालक आ टेवी जोई पन रहे छे, औने आ बिजा फोटा मा तमे जोई शको छो, के अहीं जे गली छ जे रस्तो छे ते रस्ता उपर विजलीना तार पण छे औने विजलीना थामला पण आपने जोही शक्किये छे तो आ बाबतो पर थे आपने कई शक्किये के ते जलना मामाना घरे विजली हशे ते जले अमदावाद मा आवी अने घणी वदी नवी वस्तुओं शिखी हती जोही आपने ते जल कहे छे के दर रोज मारे मारी माताने जुवा बसमा चहू पड़े छे हवे ते जलनी माता तो होस्पिटल मा दाखल हता एटले त्या तेमनी सारवार करवा माटे ते जलने रोज होस्पिटल मा जहू पड़तु हतु अवे होस्पिटल तो घर थी खुब दूर होय एटला माटे तेने बसमा बेसिने जहू पड़तु हतु करंतु ते जल तो पहली ये दरेक वातनी तेमने खबर ना हती, परन्तु जेम जेम समय प्रसार खईयो, तेम तेम तेजल ने हवे आ वातनी आदत पड़ी गई हती, येटलेकि आ बदीज वस्तू तेने शिखिली दियाती, औने हवे तो तेजल डरती पण नती, औने एने एपण वातनी खबर छे, के लाइन मा केवीरी ते उभूरे हुँ जोईए टिकिट माटे किटला पईसा आपवा अने टिकिट क्या थी लेवी तेमाज कया स्टेशने उत्री जवू आ दरेक वाद हवे ते जले शिखिली दी हती अमदावाद आवी ने ते जले बीजी कई-कई नवी वस्तुओ जानी चालो तेना विशेपन आपड़े जोईए ते जल कहे छे कि अमेजिया रहिये छिए त्या नजीक माँ आ प्रकार ना उच्चा-उच्चा मकानों आवेला छे अहीं तम्ये चित्र माँ जोईशा को छो आ प्रकार नी बहुमाली मकानों आवेला छे ते जल कहे छे कि मारा मामी त्याँ साथ घरनी सफाई अन्ये वास बासन धोवानू कारियां करे छे आ फोटानी अंदर तमें जोई शको छो ते जल पण एक दिवस तेमना मामी नी साथे आ फ्लेट नी अंदर जाई छे टले के आ प्रकारना मकानों नी अंदर जाई छे ते जले ज्यारे पहली वखत आटला बदा उच्चा उच्चा मकानों जोया त्यारे तेने नवाई लागी अने तेने एउ थायू के आ एक मुट्टू घर छे परन्तु पाचल थी तेने जण मामलियू के ते फक्त एक घर नहतु परन्तु घणा बदा घरो एक नी उपर एक ए पाएला हता एटले के फ्लेट प्रकार ना मकानों हता आने ते जलने थोड़ू आस्चरिय पन थाई शे आने मनमा प्रश्ण पन थाई शे कि आटली बदी उची बिल्डिंग मा हूं केवी रिती आटली बदी चीडियों चडिश परन्तु त्या लिफ्ट नी वैवस्त चाह होई शे आ लिफ्ट नी अंदर घणा बदा मानसो गोठवाई जाई शे अने त्यार बाद एकज बटन दबावता आ लिफ्ट आपनने जे माले जहू होई ते माले आपनने पहुचाडी दे शे ते जल जारे पहली वखता लिफ्ट मा बेशे शे त्यारे तेने थोड़ी दाखल थएला शे उत्तर हाँ मारा दादाने होस्पीटल मा दाखल करवामा आवया हाता तो केटला दिवस माटे दाखल करिया हाता तो मारा दादाने लगबग चार दिवस माटे होस्पीटल मा दाखल करिया हाता तमारा दादाने चारे होस्पीटल मा दाखल करिया त्यारे તમે તેની મુલાકાત લિધી હતી હાં મે તેમની મુલાકાત લિધી હતી ત્યા દર્દીની દેખરેક કોણ રાખે તમે ઉચા મકાનો જોયા છે અને જોયા છે તો ક્યા જોયા છે હાં મે અમ્દાવાદ વડોદરા સુરત જેવા મુટા શહેરોમાં આ પ્રકારના ઉચા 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 મકાનો જોયા છે તે મકાન કેટલા માળના હતા તે મકાન અને વીસ માળ સુધીના હતા તમે કેટલા માળ ચડિયા છો હું દસ માળના પગત્યા એક સાથે ચડિયો છું બીજુ ઘર મામી સર્વ પ્રથમ તેજલ ને હર્ષના ઘરે લઈ જાય છે હર્ષનું ઘર બારમાં માળે આવેલું છે હર્ષનો ઘર જોઈ અને તેજલ ને નવાય લાગે છે કેટલુ વિશાળ ઘર છે કેટલુ મોટુ ઘર છે અને આ ઘરની માટે નો રૂમ અને એક રસોડુ પણ હતુ કે જેઆ રસોઈ બનાવામાં આવે છે અને તેમનું શોચાલઈ પણ ઘર ની અંદરજ હતુ અને અલગ હતુ આ બદીજ વસ્તુ ઓ જોઈ અને તેજલને થોડી નવાય લાગે છે તેજલ્શું કહે છે કે ભરવા માટે બહાર જોં પડું નથી એટલે સરણ દાથી કામ થઈ શકે સાબ સફાય ખુબ જ જલ્દી થઈ શકે હવે રસોડા માં પણ નળ છે એટલે કે જે રસોય બનાવા માટે પાણી જોઈએ તે રસોડા માજ પ્રાપત થાઈ છે એ પાણી નો બગાડ થાઈ છે તો તેજલને આ વસ્તુ ગમતી નથી એટલે તેજલ જાઈ છે અને તે નળ બંધ કરી દે છે બા મામાના ઘર જોઈ શક્તી પરંતુ કઈુ ઘર તેમના મામાનુ છે તે ચોકસ પણે કહી શક્તી નહતી કારણ કે ઉપરથી નિચે જોતા આપણને દરેક વસ્તુઓ ખુબ જ નાની નાની અને રમકડા જેવી લાગે છે જ્યારે તે જલે બારમાં માળેથી નિચે જોવાનો પ્રિયતના કર્યો તો સરવપ્રથમ તો તેને ડર પણ તો તે જલજારે સરવપ્રથમવાર અમદાવાદ જવા મુટા શહેરમાં આવેશે ત્યારે તેને ભીડ ભાડવાળી જગ્યાયે જવામાં બસમાં જવામાં લીફ્ટમાં ઉપર ચડવામાં અને હર્ષના ઘરે ઉપર થી નિચે જવામાં પ જવે આપણે જોઈ એ કે મામાં રેતા આથા તેમના ઘરમાં કઈ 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 સુવિધાઓ હતી કે કોઈ પણ કામ માટે નુપાની પણ તેમને બાહર્થી ભરીને લાવુ પડું પડું હતુ મામાના ઘરે હવા ઉજાશ માટે કાચની કે મૂટી કે નાની બારીઓ નહતી અને તેના મામાના ઘરે રસોડુ પણ નહતુ હતુ હર્ષના ઘરે કાચની મૂટી મૂટી બારીઓ હતી એટલે કે તેમનું ઘર હવા ઉજાસવાળુ હતુ પઈસાદાર અને સુખી સંપણ ન છે આ તફાવત તેમની આર્થિક પરિસ્થિતી ના કારણે હતો તેજલના મામાં ગર રહો છો તેના ઉપર વર્તુળ કરો એટલે કે તે ઘર કોના જેવું છે તેજલની જેવું છે મામાં જેવું છે ક વિકલ્પ પર ગોળ કરું છું તેયાર પછીનો સવાલ તમારા ઘરમાં પાણી ક્યાં થી આવે છે તો અમારા અમારા ઘરની નજીક સ્પારકલ હસ્પિટલ આવે લી છે નિચેની જગ્યાઓ તમારા ઘરથી કેટલે દૂર આવે લી હવે શાળા ની વાદ કરીએ તો નેવુ મિનીટ જેટલો સમય શાળા એ પહંચતા થાઈ છે અને શાળા 7 કિલોમીટર જેટલી દૂર આવે લી છે હવે બજાર ની વાદ કરીએ તો બજારે પંચતા 5 મિનીટ નો સમય લાગે છે અને બજાર મા જુદા જુદા પ્રકારના મકાનો ના જીત્રો તમારી નોટબુક માં દોરો તો સરવપ્રથમ તો તમારી આજુબાજ પણ જોયા હશે અને તમારી આજુબાજુમાં આ પ્રકારની બહુમાળી ઇમારતો પણ હશે એક નવી ચિંતા તેજલના મામાયે તેજલને કહીં કેતે એક દિવસ તેજલને આખું અમદાવાદ જોવા લઈ જવા માંગે છે બાળ દોસ્તો અમદાવાદ શહેર સાબરમતી નદીના કિનારે આવેલુ છે અને સાબરમતી નદીના કિનારે અઉસરસ મજાનો રિવર ફ્રંટ બનાવામાં આવેલો છે અમદાવાદ શહેરના લોકો રજાના દીવસે વાર ત તા હોય છે તેથી તેજલની એવુ લાગે છે કે જો તે રિવર ફ્રંટ ઉપર જશે તો તેને પણ કલાકાર નેતા કે જોવા મળી જાશે આ દીવસો માં તેજલના મામા ખુબજ ચિંતા માં છે એટલા માટે તેજલ તેમને આ રીવર ફર તેજલના મામા જે જગ્યાય રહે છે તે સરકારી જમીન ઉપર બનાવવા માં આવેલા મકાન છે એટલા માટે તેમ ના ઘરના સભ્યો ને ઘણી બધી મુશ્કેલીઓ નો સામનો કરો પડ્તો હોઈ છે જોઈએ કે હીં તેજલના મામાના ઘરના લોકો કેવા પ્રકારની મુશ્કેલીઓ નો સામનો કરેશે હવે તેમના મામાને આટલે દૂરથી કામની જગ પણ વધી જશે આઉપરાંત તેમના મામી પણ બાજુના ફ્લેટ માં સાત જગ્યાયે કામ કરે છે તો તેમને પણ દૂર સુદી જવું પડશે કારણ કે તેજલની માદા પણ હજી સંપૂરણ રિતે સાજા નથી થયા ઘર છોડી બિજે જવાના કારણો બાળમિત્રો કણા બદા વ્યક્તીઓને પોતાનું જુનું ઘર છોડી અને નવા સદધરતા વધતા વધારે સગવડતા વાળા નવા ઘરે રહવા જવાનું થવા થી પણ લોકો એક ઘર મુકી અને બિજા ઘરે રહવા જતા હોઈશે બાળમીત્રો છે લોકો પોતા ની મરજી થી એક ઘર છોડી અને બિજા ઘરે રહવા જાઈ છ ખર્ચવા પડશે અને ઘણી વખત તો તેમને નો કામ ન પણ મળે અથવા તો કામ મળતા વધારે સમઈ પણ લાગે તો જગ્યાએ રહે છે તે સરકારી જમીન છે અને સરકાર્દવારા જગ્યા ખાલી કરવાની નો ટિસ મળે હવાથી મામાએ તેમનું ઘર બદલું પડશે તમે તમારા ઘરેથી સ્થળાનતર કરીં છે જો હાં તો તમારે સ્થળાનતર કેમ કરું પડીં ઉતર હાં મે એકવાર સ્થળાનતર કરીં છે અમે નવા વિસ્તાર માં એક મકાન લિદુ હતુ ત્યા રેહવા જવાનું થવાથી અમારે સ્થળાંતર કરું પડીં હતુ શુત અમારા કુટુંમમાં સભ્યોએ કામ છે ચર્ચા કરો તેજલના મામા જ્યાં રહે છે ત્યા હોટલ બનવાની છે તેના કારણે તેજલના મામા અને તે આજુબાજુમાં રહેતા ઘણા બધા લોકોને સ્થળાંતર કરોં પડશે આ વાત સારી કહવાઈ તેના વશે આપણે ચર તે જમીન આપણી પૂતાની માલીકીની હવી જોયે બાળમીત્રો તમે જે ઘરે રહો છો તે ઘર તમારા વડિલોના નામ પર છે તે જગ્યા તમારા વડિલોની માલી કે ની છે એ પણ તમે ખાસ પૂછી જોજો તે નાથી કોણો ફાઈદો થશે કોને મુશ્કેલીઓનો સામનો ખરો પડશે તો તેજલના મામા અને ત્યા રહતા ઘણા બધા પરિવારોને સ્થળાંતર કરોઓ પડશે એટલા માટે તેમને મુશ્કેલીનો સામનો કરો પડશે તેજલના મામાની જેમ કોઈ લોકો રહિતા હાતા પરંતુ રોડ પોળો થવાના કારણે તેમને પૂતાના ઘર છોડીને બીજી જગ્યાઈ રેવા ચવુ પડીં હતુ આ પાઠનો ત્યાન પૂર્વક અભ્યાસ કરવા બદલ આપસર્વ વિધયારથી મિત્રોનો ખુબ ખુબ આભાર ફરી મળીશુ એક નવાપાટ સાથે